ये राहुल जी का माइक बंद करना और ये फिर से हमें लगा था कि ये पिछले सदन में जो सब चीज़ें हुई पिछले कार्यकाल में, उन चीज़ों पर अब जाके लगाम लगेगी। ये सरकार अपनी तानाशाही से अभी भी बाज नहीं आ रही है और फिर से इन्होंने अपना वो म्यूट तंत्र वाला खेल है वो फिर से शुरू कर दिया है।
चोर चोरी से जाए पर सीना जोरी से नहीं जाए। पढ़ाई से तो इन लोगों का शुरू से दुश्मनी है। ओम बिरला जी को प्रॉब्लम ये है कि ओम बिरला जी के जो बॉस हैं अनऑफिशियल, जाहिर सी बात है प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं, उन्होंने बोला होगा कि उनकी कठपुतली के इशारे पे काम करें, बार बार MIC Off करना। अभी तो मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में जब दोबारा पार्लियामेंट आएगा तो ये सस्पेंड और करेंगे Congress वालों को।
भारत में पहले अंग्रेज आए थे जो तानाशाही करते थे, और ये दूसरे अंग्रेज के चाटुकार और अंग्रेज के ही लोग हैं जो देश पे शासन पूरी तानाशाही के साथ कर रहे हैं। वो दूसरे की आवाज़ को सुनेंगे नहीं, ना समझेंगे। जो उनको मन में आएगा, जो तानाशाही करनी होगी वो हुकूमत अपनी चलाएंगे और वही चीज़ें करते आएंगे। आप चाहे छात्रों की बात कर लें, किसानों की बात कर लें, नौजवानों की बात कर लें, रोजगार पे बात कर लें, किसी बात पर अगर आप उनके खिलाफ बोलने जाएंगे तो आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
ओम बिरला जी संवैधानिक पद पर बैठकर देश के संविधान की प्रणालियों का गला घोटने का काम कर रहे हैं और ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है।
24 लाख बच्चों के भविष्य का सवाल है और उनके भविष्य की बात यदि सदन में नहीं की जाएगी तो फिर कहाँ की जाएगी। और स्पीकर का ये बिल्कुल जो रवैया था कि MIC Off कर देना, कल दीपेंद्र हुड्डा को ऐसे बैठाया जैसे वो स्कूल में कहीं पढ़ने के लिए आए हों, छोटे बच्चे हों, तो ये सारे जो रवैये हैं ये दर्शाते हैं कि ओम बिरला को सदन की गरिमा का कोई ख्याल नहीं है।
आपके दिल में चोर है कि ये बोलेंगे तो बात दूर तक जाएगी, हम इनको बोलने नहीं देंगे, हम इनका म्यूट करवा देंगे, लेकिन इनको समझना पड़ेगा जनता जाग गई है। आप एक आवाज़ म्यूट करोगे, यहाँ 24 लाख राहुल गांधी हैं और सड़क पे बोलेगा किस किस का मुंह दबाओगे, तुम्हारे हाथ कम पड़ जाएंगे।
ये झूठ की सरकार है, ये पेपर लीक की सरकार है, ये देश के अंदर आंतरिक मुद्दों को लीक करने वाली सरकार है।
आज राहुल गांधी ने संसद में NEET यूजी का जो पेपर लीक हुआ था वो मुद्दा उठाया। वो चाहते थे कि संसद में इस पर चर्चा हो, जनता के मुद्दों की, युवा के मुद्दों की बात हो, लेकिन इससे पहले कि उनकी बात कंप्लीट होती माइक बंद कर दिया गया। ओम बिरला ने माइक बंद कर दिया। इसी को लेकर के आ, मैं आपसे जानना चाहूँगी, जिस तरह इससे पहले भी आ, जब संसद चला तब कई बार राहुल गांधी के साथ इसी तरीके की चीज़ें की गई हैं, विपक्ष को दबाने की आ, जो कोशिश लगातार संसद में होती है उसको लेकर के क्या राय है? और NEET यूजी जो पेपर लीक हुआ है वो मुद्दा राहुल गांधी डिस्कस करना चाहते थे तो ओम बिरला ने माइक बंद कर दिया, क्या राय है आपकी इसके बारे में?
पहली बात कि ये जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, ये लीक सरकार है, चाहे वो यूजी का मामला हो, NEET का मामला हो या किसी भी प्रकार के ऐसे मामले हों जिसमें पेपर लीक हुआ है। आप देखिए राम मंदिर के अंदर का छत लीक हुआ, आप देख सकते हैं जबलपुर के अंदर एयरपोर्ट का छत लीक हो रहा है। आपने देखा कि अभी दिल्ली के अंदर क्या हुआ, दिल्ली एयरपोर्ट में क्या हुआ। राहुल गांधी जी लगातार इस देश की आम आवाम की बात करते हैं। आज युवा 30 से 40 लाख युवा जब सड़कों पर निकलता है तो वो चाहता है कि कोई हमारी बात को संसद के अंदर रखे। इस देश के करोड़ों युवाओं की बात रखने का काम राहुल गांधी जी कर रहे थे। तो उन्होंने एक बात को बोली है, आपने उस बात को नोटिस करिएगा। उन्होंने बोला मैं पक्ष, सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों की तरफ से उन युवाओं की बात करना चाहता हूं जो इस देश की भविष्य की नींव रखने वाले हैं और इस देश की नींव को हिलाने का जो काम कर रहे हैं ये भारतीय जनता पार्टी के नेता कर रहे हैं। आदरणीय राहुल गांधी जी का माइक बंद किया, क्यों? क्योंकि वो बोल रहे थे NEET पे, वो बोल रहे थे युवाओं के हितों पे, वो बोल रहे थे कि युवाओं को सुरक्षा कैसे मिलेगी। इस प्रकार से इस देश के अंदर जो माता पिता अपने बच्चों के भविष्य को देखते हैं उनका भविष्य का क्या होगा, इसलिए उनका माइक बंद किया गया। और ये चाहते हैं कि इस मुद्दे पर विपक्ष मुखर ना हो पाए, लेकिन ये बात ध्यान रखे भारतीय जनता पार्टी, ये नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी बैठे हैं, देश के करोड़ों युवाओं की आवाज़ बैठे हैं।
आ, क्या लगता है राहुल गांधी लगातार NEET यूजी का मुद्दा उठा रहे हैं और तमाम गिरफ्तारियां अभी तक हो चुकी हैं, सरकार ना तो इसको कैंसिल कर रही है ना ही इस मुद्दे पर संसद में चर्चा चाहती है, ऐसा क्यों?
धर्मेंद्र प्रधान जी इस्तीफा क्यों नहीं दे रहे हैं? जिम्मेदारी उनकी बनती है कि नहीं बनती है? जब पहले चरण में उन्होंने बोला ऐसा कुछ हुआ नहीं, कोई घोटाला नहीं हुआ, कोई पेपर लीक नहीं हुआ, बाद में उन्होंने इस बात को स्वीकार किया। लगातार आप झूठ बोलते हैं, या तो पहले झूठ बोला या तो बाद में झूठ बोला। ये झूठ की सरकार है, ये पेपर लीक की सरकार है, ये देश के अंदर आंतरिक मुद्दों को लीक करने वाली सरकार है।
राज्यसभा और लोकसभा दोनों में खड़गे जी जब NEET यूजी का मुद्दा उठा रहे थे उनका माइक बंद कर दिया गया और राहुल गांधी का भी माइक बंद कर दिया गया। वो लगातार युवाओं के हक की बात उठाना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों मिलकर के इस मुद्दे पर चर्चा करें और जो 24 लाख युवा हैं जिनका भविष्य इस वक्त ताक पे रखा हुआ है उसके बारे में कुछ क्लैरिटी मिले, लेकिन सरकार ऐसा नहीं चाहती है। क्या लग रहा है आपको, क्यों?
सरकार इसलिए नहीं चाहती है कि Modi सरकार के पास न कोई योजना है, न नीयत है, न नियति है। क्योंकि ये पहली बार जब 2014 में सरकार में आए थे तभी इन्हों लो, इन लोगों का ध्येय तय था कि युवाओं के भविष्य को और भारत की नींव को कमज़ोर करना है। वो इस तरह से देखेंगे, कभी सेना के जवानों को अग्निवीर की कुर्बानी चढ़ाए, फिर उत्तर प्रदेश से शुरुआत किए पुलिस भर्ती में अग्निवीर जैसी योजनाओं को समावेश करके। अब इनसे जब ये पूछा जाता है कि आप दो करोड़ रोजगार का वादा करके आए थे, तो इनके पास तो दो करोड़ रोजगार इन्होंने दिया नहीं। कोविड के समय कई करोड़ रोजगार इन्होंने छीन लिए। अब इसके बाद जब इनके समस्या इनके सामने और आने लगी, जब देश के युवा सड़कों पे उतरने लगे और रोजगार की बातें करने लगे, तब इनके दिमाग में आया कि बोले कि इसकी जड़ को कैसे मिटाया जाए। तो इन लोगों को एक सुझाव मिला और ये सुझाव ये था कि विपक्ष के नेताओं की आवाज़ को आप बंद करो, विपक्ष के नेताओं को जब कोई वो सवाल पूछे आप उनको संसद भवन से निलंबित करो, उनके राइट्स को आप छीनो। और राहुल गांधी जी के साथ में इतना ही इन्होंने नहीं किया, राहुल गांधी जी का तो इन्होंने सदस्यता तक छीन लिया था। इनको क्या लगा कि राहुल गांधी जी के साथ में इस तरह से व्यवहार करने से राहुल गांधी जी चुप हो जाएंगे, आम जन की आवाज़ उठाना बंद कर देंगे। लेकिन ये 24 लाख बच्चों का जिस प्रकार भविष्य तबाह हुआ, और आज जब NEET के मुद्दे पर राहुल गांधी जी ने आवाज़ उठाने की कोशिश की, राहुल गांधी जी तो न्याय दिलाना चाहते हैं उन 24 लाख युवाओं को, लेकिन ओम बिरला जी ने जो ये करतूत की, इसके पीछे की आपको एक कहानी बताता हूँ। ओम बिरला जी की सुपुत्री जो है वो एक मॉडल अभिनेत्री हुआ करती थी। उन्होंने किस तरह से आईएएस क्वालिफाई किया है, ऐसे बहुत सारे राज जो हैं ये दब जाने चाहिए। इसलिए ओम बिरला जी संवैधानिक पद पर बैठकर देश के संविधान की प्रणालियों का गला घोटने का काम कर रहे हैं और ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। लेकिन अब ये वो दिन भूल जाएं कि युवाओं को न्याय नहीं मिलेगा, दलितों, मजलूमों, अल्पसंख्यकों और आदिवासियों के ऊपर ये अत्याचार कर सकेंगे। अब इनको ये वो आज़ादी नहीं मिलेगी कि आप किसी आदिवासी के सर पे बैठ के मूतो, इस तरह नहीं होगा।
भाजपा का आप इतिहास उठा के देख लो, भाजपा का इतिहास ही तानाशाह से शुरू हुआ है। जिस प्रकार NEET के पेपर रद्द कर, NEET के पेपर को रद्द नहीं किए जा रहे हैं, आप तमाम हर जगह देख रहे हैं कि पेपर आ रहे हैं। भाजपा समर्थित जो समर्थन के बेदीराम विधायक हैं, वो एक वीडियो वायरल हुआ, उसमें साफ कह रहे हैं कि मुझे भारत का किसी भी पेपर का नाम बता दो, मैं उसका पेपर लीक करवा दूंगा, उसमें पास करवा दूंगा। तो ये सारी चीज़ें सामने हैं, फिर भी धर्मेंद्र प्रधान जी के कानों में जू भी रेंगने का काम नहीं कर रहा है। आखिर किस दबाव में नरेंद्र मोदी और इनके सरकार के मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हैं जो एनटीए को बर्बाद बंद नहीं कर पा रहे हैं? जाहिर सी बात है, ये आम जनता समझ रही है कि आप मिले हुए हैं। जो छात्र, आपको भी पता है, कोई दिल्ली जाता है, कोई कोटा जा रहा है पढ़ने, मुझे लगता है डेढ़ से दो लाख रुपए साल के फीस देते हैं, रहने में लाख डेढ़ लाख रुपए खर्चा करते हो। किसान गरीब परिवार के लोग होते हैं, मध्यम वर्गीय लोग होते हैं, इतने पैसे नहीं सक्षम होते हैं, लेकिन वो सीट को करोड़ों करोड़ों रुपए में उनको बेच दिया गया है। इसलिए सरकार उसको रद्द नहीं कर रही है कि जिसके करोड़ों रुपए हम हजम कर लिए हैं उसकी हम भरपाई कहाँ से करेंगे।
तो लगातार साक्ष्य भी काफ़ी सारे सामने आए, गिरफ्तारियां हुई हैं, तीस चालीस लाख का ट्रांजैक्शन पुलिस को मिला है, तमाम सबूत आए दिन आ रहे हैं। डार्क वेब पे भी पेपर लीक के एनटीए की वेबसाइट हैक होने की खबर कल आई, लेकिन बावजूद इसके ना तो एनटीए पे कोई एक्शन, ना धर्मेंद्र प्रधान के खिलाफ कोई एक्शन, ना संसद में इस पर चर्चा। और संसद में अगर विपक्ष चर्चा करेगा तो माइक बंद कर दिया जाएगा। क्या लग रहा है ये सारी चीज़ें मिलजुल करके Modi सरकार क्यों कर रही है? विपक्ष को मुखरता से ना आवाज़ उठाने दे रहे हैं, ना खुद से कोई एक्शन ले रहे हैं।
ये तानाशाही सरकार है, मैंने आपके पहले प्रश्न में बता दिया कि तानाशाही है। भारत में पहले अंग्रेज आए थे जो तानाशाही करते थे, और ये दूसरे अंग्रेज के चाटुकार और अंग्रेज के ही लोग हैं जो देश पे शासन पूरी तानाशाही के साथ कर रहे हैं। वो दूसरे की आवाज़ को सुनेंगे नहीं, ना समझेंगे। जो उनको मन में आएगा, जो तानाशाही करनी होगी वो हुकूमत तो अपनी चलाएंगे और वही चीज़ें करते आएंगे। आप चाहे छात्रों की बात कर लें, किसानों की बात कर लें, नौजवानों की बात कर लें, रोजगार पर बात कर लें, किसी बात पर अगर आप उनके खिलाफ बोलने जाएंगे तो आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
NEET यूजी का पेपर लीक होने के बाद से ही राहुल गांधी लगातार मुखरता से युवाओं की आवाज़ उठा रहे हैं, क्योंकि 24 लाख युवाओं के भविष्य का सवाल है।
आज संसद में भी उन्होंने इस मुद्दे को उठाने की कोशिश की, लेकिन फिर से एक बार तानाशाही दिखाते हुए उनका MIC Off कर दिया और यही सेम चीज़ राज्यसभा में खड़गे जी के साथ भी हुई। इसको कैसे देखते हैं आप?
देखिए, NEET का जो पेपर लीक हुआ है, ये सरकार का जो पूरा प्रशासन है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा काला धब्बा है। और पेपर लीक से मुक्ति की चीज़ भारतीय राष्ट्रीय Congress ने अपने मैनिफेस्टो में लिखी थी कि छात्रों को पेपर लीक से मुक्ति दिलाएंगे और इसमें हम पारदर्शिता लाने का काम करेंगे। लेकिन सरकार का निकम्मापन ये उजागर करती हैं ये चीज़ें बार बार जो इस तरह की घटनाएं होती हैं और किस तरह से भारतीय जनता पार्टी और उनके जो सहयोगी हैं, सुभाषपा पार्टी के जो राजभर जी की पार्टी है, उनसे जुड़े हुए लोग किस प्रकार से पेपर लीक की इस धांधली में सामने आ रहे हैं, वो धीरे धीरे जाँच का प्रोसेस आगे चल रहा है। लेकिन ये राहुल जी का माइक बंद करना और ये फिर से हमें लगा था कि ये पिछले सदन में जो सब चीज़ें हुई पिछले कार्यकाल में, उन चीज़ों पर अब जाके लगाम लगेगी, क्योंकि जनता ने इनके मुंह पर एक करारा तमाचा मारा है 2024 के इलेक्शन में। लेकिन ये सरकार अपनी तानाशाही से अभी भी बाज नहीं आ रही है और फिर से इन्होंने अपना वो म्यूट तंत्र वाला खेल है वो फिर से शुरू कर दिया है। तो हम चाहेंगे कि सरकार अपनी आंखें खोले। अब की बार विपक्ष एक बहुत बड़ी मजबूत आवाज़ बनकर इस देश में आया है, तो विपक्ष की आवाज़ को भी इस देश में जगह मिलनी चाहिए।
जैसे आपने कहा विपक्ष भी इस बार मजबूत है और जब वापस से ओम बिरला स्पीकर पद पे उनको मिला तो राहुल गांधी ने अच्छी पहल की और उन्होंने ये भी कहा कि आप सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों की बात को इक्वली सुने, लेकिन क्या आपको लग रहा है कि संसद में वो होता दिख रहा है अभी?
देखिए, राहुल जी ने जो बात की है वो स्वस्थ लोकतंत्र के लिए बहुत ज़रूरी है। जब तक पक्ष और विपक्ष दोनों चीज़ों की, दोनों आवाज़ों को हम एक बराबर और समय नहीं देंगे तब तक कैसे पता चलेगा। और NEET का विषय ऐसा है कि राहुल जी चाहते थे कि इस देश में कम से कम छात्रों तक ये संदेश पहुंचे कि उनके मुद्दे को लेकर पक्ष और विपक्ष साथ हैं, उनके विषय गंभीर हैं, उन पर एटलीस्ट चर्चा हो रही है सदन में। तो राहुल जी ये संदेश देना चाहते थे जो छात्रों में और विश्वसनीयता को और बढ़ाता। लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि सत्ता पक्ष ये नहीं चाहता है। राहुल जी की आवाज़ को बार बार दबाने का काम किया जाता है। संविधान के प्रति जो इनकी नफरत है उसी का तो नतीजा है कि आज ये बहुमत से बहुत दूर रह गए हैं। संविधान की शपथ, संवैधानिक पद पर बैठे हुए व्यक्ति को कोई आदमी जय संविधान बोल रहा है, उससे क्या तकलीफ हो सकती है। और हमारे तो माननीय सांसद हरियाणा से दीपेंद्र हुड्डा जी ने इस बात को तभी आपत्ति भी जताई थी और उन्होंने किस प्रकार की आवारा भाषा में उसका जवाब दिया है, ये स्पीकर की भाषा मतलब कि अशोभनीय है और ये शोभा नहीं देता है। मुझे लगता है कि ये वो स्पीकर के पद की गरिमा को गिराने का काम कर रहे हैं, जो कि उन्हें नहीं करना चाहिए।
आज संसद में राहुल गांधी का माइक बंद कर दिया गया। वो NEET यूजी पेपर लीक के बारे में चर्चा चाहते थे संसद में, क्योंकि 24 लाख युवाओं के भविष्य का सवाल है। तो क्या लग रहा है संसद में लग रहा था कि बदलाव होगा, विपक्ष मजबूत है और एकजुट होकर काम होगा, सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों साथ आकर युवाओं के हक की आवाज़ उठाएंगे, लेकिन फिर राहुल गांधी को वो बात उठाने नहीं दी जाती है। ऐसा क्यों हो रहा है और क्या लग रहा है आपको?
देखिए, पहले तो हमें भी लगा कि शायद सरकार का रवैया बदलेगा, लेकिन वो है ना कि चोर चोरी से जाए पर सीना चोरी से नहीं जाए।
मोदी शाह दोनों एक नंबर के चोर और फ्रॉड इंसान है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बात आती है NEET की, तो देखिए NEET और शिक्षा की बात तो उसको समझ में आनी चाहिए जो पढ़ाई से वास्ता रखता हो। प्राइम मिनिस्टर मोदी जब स्कूल की उम्र में मगरमच्छ पकड़ने जाते थे, जब पढ़ने की उम्र आई तब पढ़ाई नहीं की, पीएम बनने के बाद फर्जी जाली डिग्री ले ली एंटायर पॉलिटिकल साइंस से। तो पढ़ाई से तो इन लोगों का शुरू से दुश्मनी है। देखिए NEET की परीक्षा का जो एक स्कैम हुआ है, और जो सबसे बड़ा कि उस टाइम भारत में दो स्कैम हुए NEET के पैरेलल में, एक शेयर मार्केट का स्कैम हुआ और सबसे बड़ी बात दोनों स्कैम देश की बात श्री राहुल गांधी जी ने उठाए। राहुल गांधी जी की इमेज को बीजेपी ने बहुत डैमेज करने की कोशिश की, लेकिन जिस तरह देश की जनता ने उनको एक नया आयाम दिया, उनकी आवाज़ को स्वीकार किया, ये बात नरेंद्र मोदी और अमित शाह को पसंद नहीं आई। अब ठीक है, माइक म्यूट करने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि इनको भी पता है कि सरकार घिरने जा रही है। Congress की और श्री राहुल गांधी जी शायद इसकी जेपीसी की मांग कर रहे हैं और उनको पता है अगर जेपीसी की मांग हो गई तो मामला गड़बड़ा जाएगा। और लोकसभा स्पीकर है ओम बिरला जी, शुरू में तो हमें भी लगा कि शायद वो थोड़े बुद्धि वाले इंसान हैं, पर अभी भी लगा कि वो प्योर संघी और भाजपा के एक एजेंट के रूप में काम कर रहे हैं। तो उनकी तो भाषा ही किसी सड़क छाप मवाली से भी बदतर हो गई है कि Congress के एक युवा सांसद दीपेंद्र हुड्डा को जिस तरह वो टोक रहे हैं, तो मुझे तो लगता है ओम बिरला जी को लोकसभा जो अध्यक्ष का पद है वो शोभा नहीं देता। बड़े सड़क छाप टाइप के लोग हैं ये। और आगामी दिनों में आप देखेंगे कि जो NEET की परीक्षा का जो घोटाला हुआ है और बहुत सारे लोगों के सपने टूटे हैं, और उससे भी बड़ी बात कि हमारे जो युवा साथी हैं, चाहे हमारी बहनें हैं, चाहे वो भाई हैं, उन्होंने आत्महत्या भी की है। तो राहुल गांधी जी छोड़ने वाले तो इनको है नहीं, तो शायद इसीलिए बौखला गई है ये। ओम बिरला जी को प्रॉब्लम ये है कि ओम बिरला जी के जो बॉस हैं अनऑफिशियल, जाहिर सी बात है प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं, उन्होंने बोला होगा कि उनकी कठपुतली के इशारे पे काम करें। तो देश की जो आज सबसे बड़ी जो मुख्य विषय है कि दलित वंचित वर्ग को जिस तरह संवैधानिक अधिकारों से वंचित करने की एक बहुत बड़ी साजिश भारतीय जनता पार्टी द्वारा रची जा रही है, उस साजिश को बेनकाब करने का काम श्री राहुल गांधी कर रहे हैं। और शायद इसीलिए उनके बार बार MIC Off करना, अभी तो मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में जब दोबारा पार्लियामेंट आएगा तो ये सस्पेंड और करेंगे Congress वालों को। पर आप एक बात ध्यान रखिए कि अभी तो प्रेडिक्शन भी चल रही है, जनता भी बोल रही है कि डेढ़ साल से ज़्यादा सरकार नहीं चलने वाली, क्योंकि संविधान विरोधी तो इनके डीएनए में है। देश संविधान से चलेगा, बाबा अंबेडकर के विचारों से चलेगा, भगत सिंह के विचारों से चलेगा, और Congress Party हमेशा संवैधानिक हकों की बात करती है।
गांधी का MIC Off कर दिया गया क्योंकि वो युवाओं के हक की आवाज़ उठा रहे थे। NEET यूजी जो पेपर लीक हुआ है, तमाम गिरफ्तारियां हो चुकी हैं, लेकिन अभी भी ना एनटीए के ऊपर कोई कार्रवाई हुई, ना शिक्षा मंत्री ने इस्तीफा दिया, भारतीय जनता पार्टी आखिर ये सब क्यों कर रही है और राहुल गांधी का MIC Off क्यों किया गया?
देखिए, कल आपने देखा होगा कि विपक्षी दल के सभी नेताओं ने बैठ करके एक मीटिंग की और उस मीटिंग के फ्लोर पे ये डिसाइड हुआ कि 24 लाख बच्चों के भविष्य का सवाल है और उनके भविष्य की बात यदि सदन में नहीं की जाएगी तो फिर कहाँ की जाएगी। इसलिए राहुल गांधी जब सुबह सदन के अंदर गए हैं, अंदर जाने से पहले ही उन्होंने बड़े मन के साथ, बड़े दिल रखते हुए उन्होंने नरेंद्र मोदी को भी निमंत्रण दिया कि आप भी इस चर्चा में शामिल हुई होइए, क्योंकि मुझे लगता है कि ये बच्चे जो है ये भारत के भविष्य हैं, इन्हीं के कंधों पर कल भारत की जिम्मेदारी आनी है। इस चर्चा में आप शामिल होकर के इस देश को संदेश दीजिए कि इस देश की सरकार, इस देश का तंत्र, इस देश का सिस्टम भारत के बच्चों के लिए, इस देश के बच्चों के लिए कितना जो है वो है, कितना सजग है काम करने के लिए। लेकिन जब वो अंदर जाते हैं, NEET की बात करना शुरू करते हैं, तो उनकी MIC Off कर दी जाती है। शायद भारत के इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ कि नेता प्रतिपक्ष जो होता है उसको अधिकार होता है कभी भी बोलने का, कितनी भी देर बोलने का, कुछ भी बोलने का उसको अधिकार होता है। और स्पीकर का ये बिल्कुल जो रवैया था कि MIC Off कर देना, कल दीपेंद्र हुड्डा को ऐसे बैठाया जैसे वो स्कूल में कहीं पढ़ने के लिए आए हों, छोटे बच्चे हों। तो ये सारे जो रवैये हैं ये दर्शाते हैं कि ओम बिरला को सदन की गरिमा का कोई ख्याल नहीं है। और इसलिए भी नहीं है क्योंकि जिस व्यक्ति ने अपने पूरे जीवन भर संघ की शाखा में ट्रेनिंग ली हुई हो, जहां संविधान के खिलाफ ही सब कुछ सिखाया जाता है, फिर बोला संविधान के सम्मान में वो कोई बात कैसे सुन सकता है। दीपेंद्र हुड्डा जी ने सिर्फ इतना ही तो कहा था कि यदि भारत की संसद में संविधान का जयघोष नहीं होगा फिर कहाँ होगा। लेकिन उस बात पर भी उन्होंने इस तरीके से जो है अमर्यादित तरीके से उन्होंने बोला, जबकि वो छठवीं बार चुन करके आए हैं, ओम बिरला शायद दूसरी या तीसरी बार चुन करके आए हैं और वो कृपा पतित हैं, वो अपनी दम पर चुन करके आते हैं, लड़ करके आते हैं। तो ये सारी चीज़ें दर्शाती हैं आज राहुल गांधी शैडो प्रधानमंत्री के रूप में बैठे हैं, प्रधानमंत्री के पद के बराबर उनकी हैसियत है। हिंदुस्तान के हर उस मामले मामले में हस्तक्षेप करने का उनका अधिकार है जिस मामले को ये अकेले कर लिया करते थे बीते दस साल में। आधिकारिक तौर पर मतलब मान्यता प्राप्त हमारे पास विपक्ष नहीं था, इसलिए कोई नेता प्रतिपक्ष नहीं था, विपक्ष का कोई भी नेता सदन में नहीं था। लेकिन आज सदन में वही नेता है जिस नेता को नरेंद्र मोदी कहते थे कौन राहुल, कौन राहुल, मतलब डिस्क्वालीफाई सांसद से लेकर नेता प्रतिपक्ष तक का सफर तय हुआ है अभी राहुल गांधी तक का। और नरेंद्र मोदी, अमित शाह, पूरी एनडीए को इसी बात का डर है कि नेता प्रतिपक्ष से लेकर के प्रधानमंत्री पद तक का बहुत जल्दी सफर तय करने वाले हैं राहुल गांधी। क्योंकि इस देश में चाहे आप महिलाओं की बात करिए, चाहे आप छात्रों की बात करिए, मणिपुर की बात करिए, आप पहलवान खिलाड़ियों की बात करिए, किसी भी चीज़ की आप बात कर लीजिए, हर उस पे जिस पे प्रधानमंत्री को बोलना चाहिए, जिस पे प्रधानमंत्री को चर्चा करनी चाहिए, जिस पे प्रधानमंत्री को डिबेट करनी चाहिए, जिस पे प्रधानमंत्री को विपक्ष के साथ सलाह मशवरा करना चाहिए, हर वो सलाह मशवरा, हर वो चर्चा, हर वो डिबेट राहुल गांधी करने का काम कर रहे हैं। चाहे यात्राओं के माध्यम से, चाहे वो मुखर्जी नगर में बच्चों के बीच जाकर के, चाहे अलग अलग जगह छोटे छोटे सेगमेंट लगा करके बात करने का काम कर रहे हो, वो राहुल गांधी काम करने का काम कर रहे हैं। और इनको इसी बात का डर है। राहुल गांधी से क्यों डर है? क्योंकि राहुल गांधी इस बात की बात नहीं कर रहे हैं कि सरकार बिहार में गिरानी है कि महाराष्ट्र में गिरानी है, मध्य प्रदेश में गिरानी है या राजस्थान में गिरानी है। वो बात इस बात की कर रहे हैं कि 24 लाख बच्चे एनटीए की लापरवाही के कारण, सरकार की लापरवाही के कारण जिनका भविष्य अंधकार में चला गया, उनको न्याय कैसे मिलेगा? एनटीए के ऊपर कार्रवाई किसे करनी चाहिए आप बताइए मुझे? सरकार को करनी चाहिए, इस देश के शिक्षा मंत्री को करनी चाहिए, धर्मेंद्र प्रधान को करनी चाहिए। हिंदुस्तान का एक बहुत महत्वपूर्ण एग्जाम, जिस एग्जाम के माध्यम से इस हिंदुस्तान के महत्वपूर्ण पदों पर लोग चयनित होकर के जाते हैं, उस परीक्षा को लेकर के इतना असंवेदनशील रवैया प्रधानमंत्री का और इतना बेरुखी एक स्पीकर की। स्पीकर अपनी मर्यादा भूल बैठा है। अरे आप भी तो सांसद हो, जनता के द्वारा ही चुन करके आते हो, और भी सांसद जनता के द्वारा ही चुन करके आए हैं। और राहुल गांधी अपने मन से वहां नेता विपक्ष बनकर के नहीं बैठे हैं, उनको नेता विपक्ष चुना गया है। चुनने वाले सांसद हैं सैकड़ों की संख्या में, उन सांसदों को जनता ने चुन करके भेजा है। यदि जनता का रिप्रेजेंटेशन करने के लिए राहुल गांधी आज खड़े हो रहे हैं, वो बच्चों के भविष्य की बात कर रहे हैं, NEET एग्जाम में जो घोटाला हुआ है, इतिहास का सबसे बड़ा घोटाला हुआ है, उसकी बात करना चाह रहे हैं, आप उनकी MIC Off कर दे रहे हो। और सिर्फ राहुल गांधी की माइक आपने ऑफ नहीं की, राज्यसभा में नेता विपक्ष जो हैं mallikarjun kharge जी की भी MIC Off करने का काम किया गया। क्यों भाई? आपके सदन में खड़े होकर के जब हिंदू धार्मिक नारे लगाए गए तब आपने कुछ नहीं बोला, जय फिलिस्तीन बोला गया तब आपने कुछ नहीं बोला, तमाम और नारे लगाए गए तब आपने कुछ नहीं बोला। संविधान का जयघोष हो, NEET परीक्षा की बात हो, राहुल गांधी खड़े होकर के बात करें, तब आप उनका MIC Off कर देते हो। कल भी हमने देखा, कल जो है राष्ट्रपति का जो है अभिभाषण था, उसमें नरेंद्र मोदी को 70 से ज्यादा बार दिखाया गया और राहुल गांधी को 6 बार दिखाया गया। क्यों? ये म्यूट तंत्र, आप इस म्यूट तंत्र को जो है वो बना करके क्या दिखाना चाहते हो यार? आखिर आप ये बताना चाहते हो कि नहीं तानाशाही अभी भी है। नरेंद्र मोदी राहुल गांधी से क्यों इतना घबराते हैं? क्यों किसी भी चर्चा को करने से वो डरते हैं? आप बताइए मुझे, क्या NEET जैसी परीक्षा यदि राहुल गांधी पूरे INDIA अलायंस को कॉन्फिडेंस में लेकर नरेंद्र मोदी को भी निमंत्रण दिया कि आप भी आइए, शामिल होइए, आइए मिलकर के कुछ समाधान निकालते हैं इसका, क्या उस चर्चा में शामिल नहीं होना चाहिए? क्या नरेंद्र मोदी की यह जिम्मेदारी नहीं है?
Modi सरकार लगातार अड़ंगे लगा रही है, एनटीए के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं, धर्मेंद्र प्रधान का इस्तीफा अभी तक नहीं लिया गया है, तमाम पेपर लीक, पेपर रद्द हो रहे हैं। क्या लगता है आपको, क्या मंशा है इसके पीछे? राहुल गांधी बोलते हैं तो उनका माइक म्यूट कर दिया जाता है।
देखिए, जब देश की सत्ता ऐसे अनपढ़ जवाहर गवार लोगों के हाथ में दे दी जाएंगी, जब तड़ीपार देश चलाने लगेंगे तो देश के भविष्य का हाल इसी तरह होगा। आप जानते हैं कि किस तरीके से देश के भविष्य के साथ, हमारे देश के बच्चों के साथ, उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ करने का काम मोदी और बीजेपी की गवर्नमेंट कर रही है, भाजपा की गवर्नमेंट कर रही है।
देखिए, उनको बिल्कुल सीरियस नहीं है उस मामले को लेकर। उनको NEET और ये आपको मैं बता दूं, NEET जो है ये व्यापम घोटाला जो मध्य प्रदेश से लिंक लिंकअप है पूरी तरीके से, जो जिस तरीके से वहाँ पे देश का भविष्य खराब करने का काम किया, और ये इसमें लोग, ये साजिश में बीजेपी और आरएसएस के लोग शामिल है। बाकायदा ये लोग वेल प्लानिंग के साथ ये काम करते हैं और उसको व्यापम घोटाले की तरह उन्होंने इसको काम किया है। अगर उस पहले ही व्यापम घोटाले के अंदर कार्रवाई हो जाती, अगर बीजेपी के उस टाइम के सीएम और उस टाइम में जो लोग मौजूद थे उसमें इन्वॉल्व थे, उन पर कार्रवाई हो जाती, तो आज NEET में जो बच्चों ने एग्ज़ाम दी है, 30 लाख बच्चों का आज भविष्य धोखे में नहीं होता। और जिस तरीके से ये देश के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहा है मोदी और बीजेपी सरकार, ये इसके बहुत बुरे परिणाम होंगे। आप राहुल जी का म्यूट कर सकते हो, लेकिन देश की जनता का, देश के ऊपर आने वाले युवाओं का, देश के रास्ते पे आने वाले युवाओं का आप कभी आवाज़ दबा नहीं सकते हो। ये जो लोग है हुकुमशाही करना चाहते हैं, आप देख रहे हो ओम बिरला जिस तरीके से माइक बंद करता है, क्या समझता है वो अपने आप को? क्या उसको संविधान ने ये अधिकार दिया है? किस बुनियाद पे वो काम करता है ओम बिरला? ओम बिरला जो है ये पूरा आरएसएस माइंडेड आदमी है। ये पूरे सब लोग मिलकर, ओम बिरला और बाकी के लोग मिलकर देश की आवाज़ को, संविधान को तोड़ना चाहते हैं, संविधान ने दिए हुए अधिकार को रोकना चाहते हैं, जो कि इस देश की जनता कभी होने देगी।
कि आज फिर वही देखने को मिला, राहुल गांधी का माइक म्यूट, खड़गे जी का माइक माइक म्यूट, कैसे देखते हैं आप इसको?
ये पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि ये जो सत्ता है ये व्यापारियों की सत्ता है। इन्हें गरीबों की जन समस्याओं से और एक स्टूडेंट का दर्द ही नहीं पता है कि वो एक स्टूडेंट जब परीक्षा देने भी आता है तो अपनी मम्मी से, अपने पापा से किस तरह से पैसे मांग के, और ये इनके लिए बहुत आसान है कि एक परीक्षा को करवा दिया, उसको रद्द कर दिया, लेकिन इसमें बहुत हज़ारों लाखों छात्रों की, हमारे भाइयों की बहुत बड़ी तपस्या लगी रहती है। वो कितने सालों से उसके लिए तैयारी कर रहे होते हैं। इनके लिए सिर्फ एक पेपर है, वो उनके लिए एक, एक जजमेंट डे होता है उन लोगों के लिए जो इतने दूर से लेके आते हैं। उनके लिए सिर्फ पेपर रद्द हो जाना ही उनके लिए आधी संपत्ति का नुकसान कहलाता है, क्योंकि उनको वो किस उम्मीद से लेके बैठे हुए थे। ये जो सत्ता है, ये सत्ता का जो इन पर सुरूर है, इनको लग रहा है कि हम कुछ भी कर सकते हैं। मैं ये कहना चाहूँगा, गोडसे ने तो गांधी जी को एक बार मारा था, लेकिन ये मोदी जी और शाह हर रोज़ गांधी जी को मार रहे हैं, हर गांधी जी के सिद्धांतों को मार रहे हैं, अंबेडकर के सिद्धांतों को मार रहे हैं। ये freedom of speech, freedom of live, freedom of education को ख़त्म कर रहे हैं। मुझे तो कभी-कभी लगता है कि ये बिरला जी की बेटी हैं, क्या ये भी सही तरह से ही पास हो गई थी, आईएएस बन गई थी, क्या इसका भी पेपर निकलवा दिया गया था जो कभी किसी के सामने नहीं आया? मैं तो मांग करना चाहता हूँ कि आईएएस बनी तो बनी कैसे? इनके आईक्यू लेवल से मुझे लगता नहीं है कि आईएएस बन गई होंगी। ये सब फर्जी बाड़ा है जो अब निकल रहा है और ये किसी तरह दबाना चाह रहे हैं। आप किसी को क्यों बोलना इससे बंद करना चाहते हो? क्योंकि आपके दिल में चोर है, आपके दिल में चोर है कि ये बोलेंगे तो बात दूर तक जाएगी। हम इनको बोलने नहीं देंगे, हम इनका म्यूट करवा देंगे, लेकिन इनको समझना पड़ेगा जनता जाग गई है और अब तुम्हें भागना पड़ेगा।
जनता जाग गई है, तुम्हें भागना पड़ेगा, तुम चोरों की सरकारों को, अडानी अंबानी की चाटुकारों को भागना पड़ेगा। आप कब तक म्यूट करोगे, कब तक म्यूट करोगे? एक आवाज़ म्यूट करोगे, यहाँ हर कोई राहुल गांधी है। आप एक आवाज़ म्यूट करोगे, यहाँ 24 लाख राहुल गांधी हैं और सड़क पे बोलेगा किस किस का मुंह दबाओगे, तुम्हारे हाथ कम पड़ जाएंगे। जब हम बोलेंगे तो दुनिया सुनेगी। ये दुनिया के गद्दारों, हम तुम्हें घर से निकाल निकाल के सुनाएंगे और आपको सुनना पड़ेगा। ज़्यादा ना कुछ कहते हुए बस मैं यही कहना चाहूँगा, सिद्धांत का गला ना घोटें और सिद्धांत को सिद्धांतों के तौर पे चलने दिया जाए। आप गांधी और अंबेडकर की हत्या रोज ना करें।